फ्रेंड्स 400 के पार 400 के पार, एक वरदान वरदान या अभिशाप, ब्लेस और एक कर्स। ये एक बिंदु है जिस पर चर्चा करने का एक मंतव्य बना है। जी हाँ, हम नारा सुन रहे हैं 400 के पार। क्या ये स्वस्थ लोकतंत्र का परिचायक है? क्या ये एक मजबूत लोकतंत्र की ओर इंगित कर रहा है या कहीं लोकतंत्र की दुर्बलता की ओर इशारा तो नहीं करता है? जब भी कहीं निरंकुशता आती है, वो तभी आती है जब व्यक्ति के पास अपूर्व अपार सत्ता इकट्ठी होती है। एक बहुत ही सुंदर वाक्य इंग्लिश में कहा गया है, power makes a man corrupt, absolute power makes a man absolute corrupt. जी हाँ, निरंकुशता, निरंकुशता का मतलब जब किसी का अंकुश ना रहे। राजनीति में जनता लोकतंत्र में अपने मताधिकार से सरकार चुनने का एक अधिकार रखती है, लेकिन उस पर अंकुश रखने का अधिकार सरकार का है, इससे मैं इंकार नहीं कर रहा, लेकिन सरकार से पहले एक मजबूत विपक्ष का होता है जो लोकसभा और राज्यसभा में सरकार की सही नीतियों का समर्थन करे और गलत नीतियों का पुरजोर विरोध करे। जब 543 लोकसभा के सीट्स हम देखते हैं और ये लगता है कि 400 के पार एक ही पार्टी एनडीए कह दूं या 370 के पार बीजेपी लेके जाएगी, हो सकता है ये प्रसन्नता का विषय हो, मैं इससे इंकार नहीं कर रहा, लेकिन ये एक चिंतनीय विषय है। क्या ये आने वाले वर्षों में कहीं हमारे सत्ताधीशों को निरंकुशता की तरफ तो नहीं ले जाएगा? एक मजबूत विपक्ष लोकतंत्र की सबसे पहली डिमांड होती है। क्या हमारे यहां ऐसा लग रहा है कि विपक्ष मजबूत हो रहा है? चिंता का विषय यह नहीं है कि एनडीए 400 के पार जा रहा है या बीजेपी 370 के पार जा रही है, नहीं, यह चिंता का विषय नहीं है। चिंता का विषय यह है इस देश के शासकों पर, इस देश की सत्ता पर, इस देश के लोकतंत्र पर किसका नियंत्रण होगा। जब विपक्ष नहीं होगा तब सरकार निरंकुश होगी और यह स्वाभाविक बात है। Absolute power makes a man absolute corrupt. लोकतंत्र सफल नहीं हो सकता। लोकतंत्र को सफल बनाना है, बहुत गहराई से इस देश की जनता को विचार करना होगा। यही आपसे निवेदन।